नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो आज हम रिव्यू करेंगे अमेज़न प्राइम में आने वाली नई बॉलीवुड मूवी जो रिलीज़ होगी ट्वेल्थ अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पे। तो उसका नाम है शेरशाह। और जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हो इसके बारे में कि जो हमारे आर्मी के बहुत ही बहादुर एक ऑफिसर थे विक्रम बत्रा, उन, उनकी लाइफ के ऊपर ये बेसिकली बनाया गया है, जिसका मतलब आप बोल सकते हो कि एक ऑनररी नेम जो दिया गया था उनको बैटल फ्रंट में, तो नाम था शेरशाह। एंड 1999 जो कारगिल वॉर हुआ था उसमें वो शहीद हो गए थे। उनकी लाइफ के ऊपर बेसिकली एक रियलिस्टिक फिल्म जो है उसको बनाया जा रहा है और जो इसको डायरेक्ट कर रहे हैं उनका नाम है विष्णुवर्धन। अब डायरेक्टर विष्णुवर्धन के बारे में थोड़ा सा आपको याद दिला दे कि ये बहुत सारे बेसिकली ये from the south film industry, but Hindi film industry में जैसे कि अशोका जैसे फिल्म हो गया या फिर फिज़ा जैसे फिल्म हो गई, ये सब फिल्म में उन्होंने एज ए असिस्टेंट डायरेक्टर या फिर एसोसिएट डायरेक्टर उन्होंने काम किया है। तो बॉलीवुड का भी तजुर्बा थोड़ा बहुत उनको है। और दोस्तों ये ट्रेलर देखने के बाद जो मैं पहले कहूँगा कि the Sidharth Malhotra got the best opportunity to for the comeback, because उनको इतना बढ़िया मौका मिला है, उनको इतना बढ़िया एक्सपोजर मिला है, एक हीरोइक कैरेक्टर उनको मिला है जिसको अगर वो ठीक से निभाते हैं तो डेफिनेटली उनको एक माइलेज जो है अपना खोया हुआ जगह जो है बॉलीवुड में डेफिनेटली मिल सकता है। दोस्तों ट्रेलर में बहुत सारा पॉजिटिव्स है, नेगेटिव्स बहुत कम है। मैं आपको थोड़ा ब्रेक डाउन करके बताता हूँ। देखिए, पहला पॉजिटिव जो मुझे लगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा कंपैरिजन आपको मैं भुज के साथ करूँगा। तो पहला पॉजिटिव जो मुझे लगा कि वीएफएक्स का काम जो है वो काफ़ी बढ़िया लग रहा है, काफ़ी रियलिस्टिक लग रहा है, जो भुज में मुझे एकदम बेकार का लगा था। दूसरा चीज़ जो है, यहाँ पे जो डायलॉग्स लिखे गए हैं वो डायलॉग्स काफ़ी आप बोल सकते हो एंगेजिंग डायलॉग्स है। जैसे कि आप जानते हो ये दिल मांगे मोड़, तो रियली उन्होंने मतलब असल लाइफ में भी उन्होंने कहा था, तो उस चीज़ को यहाँ पे डाला गया है। और कुछ वीडियोस आप देखिएगा यूट्यूब में भी उनका अवेलेबल है, तो उनके साथ काफ़ी सारे सिमिलरिटीज़ जो है उसका बात करने का जो तरीका है उसको काफ़ी हद तक उसको मैच करवाया गया है। अब तीसरा चीज़ जो मैं कहूँगा कि आ, मुझे सिद्धार्थ मल्होत्रा काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं इसमें, और ऐसे pre war and post war जो मतलब उनका जो लुक्स का जो ट्रांसफॉर्मेशन है during the war, I am sorry, so क्योंकि वॉर के बाद तो वो मतलब आ, शहीद हो गए, तो ये जो दो ट्रांसफॉर्मेशन है वो एकदम जो उनका रियल लाइफ में विक्रम बत्रा जैसे दिखते थे उसके साथ काफ़ी हद तक मैच करवाया गया है। और दोस्तों और एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, देखिए भुज में हम लोग सिर्फ वहाँ पे सिर्फ वॉर ड्रामा देखे हमने, लेकिन इस ट्रेलर के अंदर में थोड़ा सा जो आपको हिंट्स दिया गया है उस, उस हिंट्स के मुताबिक यहाँ पे कियारा आडवाणी का जो रोल है और मतलब विक्रम बत्रा का जो लाइफ में जो मतलब लव इंटरेस्ट है, उनका जो रिलेशनशिप है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से बॉलीवुडी तरीके से उसको अडॉप्ट किया गया है, जो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। मतलब दोनों का पेयरिंग मुझे काफ़ी फ्रेश लग रहा है और साथ ही में दोनों का जो मतलब लव एंगल जो दिखाया जा रहा है वो फिल्म के अंदर में काफ़ी अच्छा लग रहा है।
अब दोस्तों इसमें खराबी क्या है? देखिए दोस्तों, खराबी मुझे उतना कुछ दिखा नहीं, लेकिन इस फॉर्मेट की फिल्म्स की खराबी एक ही है कि इस सारे फॉर्मेट्स जो है वो आपको लगभग सेम दिखते हैं। जहाँ पे मान लीजिए कोई भी वर्ल्ड ड्रामा में अगर आप देखिएगा, इंडिया में जितने भी वर्ल्ड ड्रामा अभी भी बनाया गया है सब में फॉर्मेट्स एक ही होते हैं। लगभग जो मतलब मेन कैरेक्टर होते हैं वो पहले जो है उसका एक फैमिली बैकग्राउंड या फिर इमोशनल बैकग्राउंड जो है उसको बिल्डअप किया जाता है और उसके बाद वो वॉर में जाते हैं और वॉर में जाने के बाद उनका डेथ हो जाता है, तो उनका जो बॉडी आता है तो वहाँ पे एक इमोशनल जो है आफ्टर मतलब रोलर कोस्टर जो है उसको दिखाया जाता है और साथ में वॉर का फुटेजेस वगैरह जो है वो दिखाया जाता है। तो यही मुझे एक कमजोरी लगता है कि इसके बाहर, मतलब वो तो ट्रेलर देख के पता नहीं चल रहा है, लेकिन इसको ब्रेक करके क्या ये फिल्म जो है वो निकल पाएगी? अगर निकल नहीं पाती है तो फिर से वो सेम वर्ड मतलब क्लीशे वाला जो प्लॉट है उस प्लॉट के अंदर में अटक जाएगी। अब आप बोल सकते हो कि इसमें अलग क्या दिखा सकते हैं। देखिए अलग फिल्में बनती है, जैसे कि उरी का मैं एग्जाम्पल यहाँ पे दे सकता हूँ, वो अलग फिल्म थी। तो वॉर ड्रामा में अलग टाइप का चीज़ें आप दिखा सकते हो। हाँ डेफिनेटली इंसिडेंट भी अलग था, लेकिन प्रेजेंटेशन का तरीका भी अलग था। तो अगर वैसा कुछ अगर होता है इसमें, अगर इसमें दू-, दूसरा कुछ आप दिखा सकते हो तो डेफिनेटली ये काफ़ी एंगेजिंग और काफ़ी सक्सेसफुल फिल्म बन सकती है सिद्धार्थ मल्होत्रा के लिए। तो दोस्तों यही था मेरा बेसिकली शेरशाह मूवी की ट्रेलर की आ, मतलब रिव्यू। अगर आपको पसंद आया है तो video को डेफिनेटली लाइक कीजिए, शेयर कर लीजिए दोस्तों के साथ, और अगर चैनल में आप नए आए हो तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिए। बॉलीवुड से जुड़ी सारी खबरें या फिर रिव्यूज़ ये सब कुछ होता है इस चैनल के अंदर में। तो मिलता है आपके साथ मेरा अगला कोई video में, तब तक के लिए अलविदा।